नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पे। आज हम बात करेंगे seed की क्वालिटी के बारे में। जैसा कि seed के बारे में मैं आपको पहले बता चुका हूं कि बीज क्या होता है, seed की जो क्लासेस हैं उसके बारे में भी हम डिस्कस कर चुके हैं। तो अगर आपने वो वाला वीडियो नहीं देखा है तो लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप देख सकते हैं। तो आज हम बात करेंगे गुड seed की क्वालिटी के बारे में, मतलब एक अच्छा बीज है उसमें क्या-क्या विशेषताएं होनी चाहिए। आपको पता है कि बीज अच्छा होगा तभी पौधा अच्छा होगा। अगर बीज में ही खराबी है तो पौधा भी सीधी सी बात है खराब ही होगा, या फिर उसमें जो है वो जो क्वालिटी जो आप चाह रहे हैं वह क्वालिटी नहीं आ पाएगी। तो अपन देखते हैं कि एक बीज है जो उसमें क्या-क्या क्वालिटी होनी ज़रूरी है जिससे उसे अच्छा बीज कहा जाएगा। सबसे पहले हम क्वालिटी की बात करते हैं तो सबसे पहले किसी बीज में होनी चाहिए physical purity, भौतिक शुद्धता। Physical purity कहने का मतलब है कि जो बीज हैं उसमें किसी भी दूसरे फसल के बीज मिक्स नहीं होने चाहिए, कोई भी खरपतवार के बीज मिक्स नहीं होने चाहिए, कंकड़ पत्थर मिट्टी धूल के कण आदि किसी भी प्रकार की कोई भी अशुद्धता नहीं होनी चाहिए। वह जो बीज है भौतिक रूप से शुद्ध होना चाहिए, उसके अंदर किसी भी चीज़ का मिक्सचर नहीं होना चाहिए। तो दोस्तों ये हमने देख लिया आपका physical purity. अब हम दूसरे नंबर पे देखते हैं genetic purity. Genetic purity, genetic purity को हम वेराइटल प्योरिटी के नाम से भी जानते हैं। अब मैं आपको एक एग्जांपल बताता हूं कि जैसे कोई बीज है, जैसे मान लीजिए गेहूं है या फिर धान है, अपन उस बीज को लगा रहे हैं तो गेहूं की जो वैरायटी होगी, दो वैरायटियां होंगी, उनमें कुछ ना कुछ डिफरेंस होगा, या तो उनके पकने के समय का डिफरेंस होगा, भले ही दो चार दिन का हो, लेकिन कुछ डिफरेंस तो होगा दो वैरायटियों में। और उसके अलावा हम बात करें लेंथ में भी हो सकता है कुछ डिफरेंस हो, पौधे की लेंथ में, उनकी जो फर्टिलाइज़र की मांग है, खाद बीज जितना चाहिए रिक्वायरमेंट है, उसमें भी कुछ ना कुछ अंतर होगा। मतलब एक वैरायटी से दूसरी वैरायटी में जाएंगे एक ही फसल की तो कुछ ना कुछ डिफरेंस होता है। दो वैरायटियाँ हैं मान लीजिए, उनमें फ्लावरिंग का जो टाइम है, उनमें फूल आने का टाइम है, उसमें कुछ ना कुछ डिफरेंस है। मान लीजिए एक वैरायटी है जिसमें सत्तर से अस्सी दिन में फूल आते हैं, दूसरी वैरायटी है जिसमें अस्सी से नब्बे दिन में फूल आते हैं। तो उनको अगर साथ में लगा देंगे तो उनका जो मेच्योरिटी का टाइम आएगा उसमें डिफरेंस आ जाएगा, उनमें जो दाना बनने का समय है उसमें डिफरेंस आ जाएगा। इसलिए जो अच्छा बीज है, quality seed है, वो हमेशा जेनेटिकली भी प्योर होना चाहिए, मतलब उसमें किसी भी प्रकार का कोई मिक्सचर नहीं होना चाहिए। अगला पॉइंट देखते हैं तो जो अच्छा बीज है उसमें समानता होनी चाहिए उसकी शेप में, साइज में और कलर में। ऐसा नहीं है कि एक क्रॉप के मान लीजिए आपने सौ बीज लिए हैं तो दस बीज अलग तरह के कलर के हैं, पचास बीज अलग तरह के कलर के हैं, ऐसा नहीं होना चाहिए। उनका जो शेप है वो भी प्रॉपर होना चाहिए, साइज है वो भी एक जैसा होना चाहिए और कलर है वो भी लगभग समान होना चाहिए। क्योंकि मान लीजिए आपने कुछ छोटे बीज हैं तो छोटे बीज में जो स्टोर फूड है वो बहुत ही कम होगा, तो क्या होगा, पौधे का जो vigour है या germination की जो कैपेसिटी है वो कमज़ोर हो जाएगी और पौधा भी कमज़ोर हो जाएगा। मान लीजिए एक बीज का साइज छोटा है, छोटा है मतलब उसमें जो स्टोर फूड है वो भी कम है, क्योंकि बीज जितना बड़ा होगा उसमें जो स्टोर फूड है वो उतना ही ज़्यादा होगा। तो मान लीजिए कि एक कोई वैरायटी है जिसने हम, जिसे हम ग्रो करना चाहते हैं, उसके हमने सौ बीज ले लिए, तो सौ बीज में मान लीजिए दस बीज बहुत सिकुड़े से हैं, छोटे से हैं, पतले से हैं, मतलब उनमें जो फूड है वो कम होगा, तो वो इन नब्बे बीजों की अपेक्षा जो है कम vigour शो करेंगे, उनका जो germination परसेंटेज है वो भी कम होगा और उनका जो हो सकता है जो उनसे प्लांट निकलेगा वो भी हेल्दी ना हो, टेढ़ा मेढ़ा हो, अनहेल्दी हो। इसलिए देखना चाहिए कि जो भी बीज हम उपयोग कर रहे हैं उसका seed का जो साइज है, शेप है और कलर है वो एकदम अच्छा हो, मतलब समान हो, Uniformity हो, उसमें समानता हो। क्या है, टेढ़े मेढ़े और छोटे मोटे बीज ना हो, नहीं तो बाद में जाके पौधा जो है कमज़ोर हो जाएगा और इससे हमारे उत्पादन पे प्रभाव पड़ता है। अच्छे बीजों की विशेषता में अगला पॉइंट देखते हैं। तो अगला पॉइंट है कि प्रॉपर moisture content होना चाहिए, मतलब जो नमी की मात्रा है वो एकदम प्रॉपर होनी चाहिए, क्योंकि नमी की मात्रा अगर कम हो गई किसी बीज में तो बीज क्या करेगा, उसका जो भ्रूण है, मान लीजिए बीज है, इसके अंदर में जो भ्रूण है एम्ब्रियो, इसमें क्या होगा, नमी की मात्रा कम हो जाएगी तो ये क्या होगा, मर जाएगा, डेड हो जाएगा ये। उसमें क्या है, अगर एम्ब्रियो डेड हुआ मतलब बीज खत्म, मतलब वो पौधा ग्रो ही नहीं कर सकता क्योंकि उसका एम्ब्रियो ही खत्म हो गया। तो नमी की मात्रा को क्या है, बना के रखना चाहिए। अब मान लीजिए कम नमी भी खतरनाक है, ज़्यादा नमी भी खतरनाक है। कम में आप देखेंगे कि एम्ब्रियो जो है उसकी डेथ हो जाती है। अगर ज़्यादा नमी हो जाती है, मॉइस्चर अगर ज़्यादा हो जाती है तो क्या है, seed में थोड़ा सा गीलापन रहेगा, गीलापन रहेगा तो उसमें बहुत सारे बैक्टीरिया आएंगे, बहुत सारे फंगस आएंगे, फंगल इन्फेक्शन हो जाएगा और बीज को पूरा ख़राब कर देंगे। पौधा भी अगर बनेगा तो वो रोगग्रसित पौधा होगा, जो अच्छी उसकी लाइफ नहीं होगी, प्रोडक्शन अच्छे से नहीं दे पाएगा और यील्ड जो है या हमारी उपज जो है उस पर प्रभाव पड़ेगा। इसलिए जो मॉइस्चर की जो मात्रा है वो सीमित होनी चाहिए। देखिए मैच्योरिटी जो है, पौधे की जो मैच्योरिटी है, फसल की जो मैच्योरिटी है, मैच्योरिटी के टाइम पे जब आप उसको हार्वेस्ट कर रहे हैं उस टाइम पे कुछ भी हो नमी की मात्रा, लेकिन जब आप उसको भंडारण करते हैं तो भंडारण के लिए अलग-अलग जो बीज होते हैं, जैसे खाद्यान्न फसलों के बीज हैं, दलहन फसलों के बीज हैं, तैलीय फसलों के बीज हैं जो, या फिर आपके सब्जी वालों फसलों के बीज हैं, तो इनके जो भंडारण के लिए है वो अलग-अलग मात्राएं जो है, कितनी moisture content होना चाहिए, अलग-अलग मात्राएं निर्धारित की है। नमी की मात्रा की बात करें तो खाद्यान्न फसलें, दलहन तिलहन की बात करें तो इनमें नमी का जो परसेंटेज होता है, मॉइस्चर का परसेंटेज आठ से लेकर बीस परसेंट तक रखते हैं, अलग-अलग क्रॉप के लिए अलग-अलग होता है। सब्जी वाली फसलों की बात करें तो इन्हें सात से लेकर नौ परसेंट तक मॉइस्चर में रखा जाता है। अगला पॉइंट, पांचवा पॉइंट देखते हैं कि जो बीज है उसे पूर्णतः परिपक्व या वेल मैच्योर होना चाहिए। क्योंकि जैसे मान लीजिए कोई फसल है, अगर हम गेहूं की बात करें, गेहूं की अगर कटाई करने की बात करें तो दाना जो है पूर्ण रूप से बना नहीं होगा, उससे पहले ही अगर हम कटाई कर लेंगे धान की अगर बात करें तो धान की जब फसल की कटाई करेंगे तो हो सकता है मिल्किंग स्टेज में हो वो, उसमें थोड़ा थोड़ा दूध सा हो बन रहा हो, या फिर दाना पूर्णतः परिपक्व नहीं हुआ हो, दाना बन रहा हो। तो मान लीजिए उस टाइम पे हमने कटाई कर ली, कटाई करने के बाद हमने ला के स्टोर कर दिया और उसी को फिर एज ए seed यूज़ कर रहे हैं, तो उसमें क्या होगा, एम्ब्रियो अच्छे से डेवलप ही नहीं हुआ, या तो एम्ब्रियो सिकुड़ गया क्योंकि उसे प्रॉपर हमने मेच्योर नहीं होने दिया, या फिर जब मिल्किंग स्टेज में तोड़ा तो वो जो दूध था वो सूख गया और एम्ब्रियो को मेच्योर ही नहीं होने दिया, अच्छे से seed ही नहीं बन पाया। फिर उसी मटेरियल को दोबारा हम यूज़ कर रहे हैं ग्रोइंग करने के लिए या फिर फसल उगाने के लिए, तो जो खुद ही डेवलप नहीं है, खुद ही मेच्योर नहीं है, वो नया पौधा कहाँ से डेवलप कर लेगा, नया पौधा कहाँ से बन जाएगा। तो ये इस बात का ध्यान रखना चाहिए कि जिस भी seed का हम उपयोग करते हैं उगाने के लिए वो वेल मेच्योर होना चाहिए, अर्ध परिपक्व अवस्था में काट हार्वेस्ट किया हुआ नहीं होना चाहिए। अगला पॉइंट है seed में हाई germination capacity, मतलब उच्च अंकुरण क्षमता। तो जो बीज आप उपयोग कर रहे हैं फसल लगाने के लिए उसमें अंकुरण क्षमता अच्छी होनी चाहिए। मतलब आप 100 बीज उगा रहे हैं, पता चले आपने 100 बीज उगा रहे हैं और उसमें से आपके 50 बीज ही उगे, मतलब 50% germination परसेंटेज है उसका, तो वो कोई मतलब का नहीं हो रहा है क्योंकि आपकी फसल ख़राब हो जाएगी। आपने इतना पैसा वेस्ट किया बीज लगाने में और आपकी पूरी फसल ख़राब हो गई क्योंकि आपके बीज जो है वो अंकुरित ही नहीं हुए। तो जो भी बीज किसान लगा रहे हैं तो उन्हें पता होना चाहिए कि उसकी अंकुरण क्षमता कितनी है, इसे टेस्ट कर लेना चाहिए। इसे टेस्ट करने के बहुत सारे मेथड होते हैं। सिंपल सा मेथड है कि आप 100 बीज को जो है पानी में डाल के देख लीजिए, तो उसमें जो बीज ऊपर आ जाते हैं वो बीज हल्के होते हैं और मतलब उनमें भ्रूण नहीं होता, तो उसे किनारे कर दिया जाए तो पता चल जाएगा। मान लीजिए 100 बीज आपने डाले और 90 बीज नीचे चले गए, सिर्फ 10 बीज ही ऊपर आए हैं, तो उसकी जो germination capacity है वो 90% हो जाएगी। तो अब जर्मिनेशन के बहुत सारे मेथड हैं जर्मिनेशन टेस्ट करने के, वो मैं आपको आगे के वीडियो में बताऊंगा। अभी बस ऐसे ही नॉर्मल सा एक हाई germination capacity की बात चल रही थी तो मैंने थोड़ा सा बता रहा हूँ इसको। तो किसानों को सबसे पहले पता कर लेना चाहिए कि मैं जो बीज उगा रहा हूँ वो कितने परसेंट जर्मिनेशन का है, ताकि उसी हिसाब से बीज की मात्रा का निर्धारण कर सके कि मुझे एक एकड़ में इतना बीज बोना है। तो बीज की मात्रा अगर मान लीजिए 10 किलो लग रही है तो जर्मिनेशन परसेंटेज मान लीजिए 80% है बीज का, तो उस हिसाब से मात्रा को बढ़ाना पड़ता है। किसान सोच रहा है कि मैं अगर 100% जर्मिनेशन वाला बीज लगाऊंगा तो मुझे 10 किलो लगता है, तो अगर वो 80% वाला लगाएगा तो उसे बढ़ाना पड़ेगा ना, क्योंकि उसके 20% बीज तो उग ही नहीं रहे हैं। सातवां पॉइंट है, बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है, देख लेते हैं इसको। सबसे पहले तो seed जो है आपका बीज जिसको आप लगा रहे हैं जीवित होना चाहिए। जीवित का मतलब है कि seed कहीं से कटा फटा ना हो, टूटा फूटा ना हो, क्योंकि कई बार ऐसा होता है कि बीज को ज़्यादा पटकने से या फिर कट फट जाता है बीज कहीं से, तो उसकी जो जीवन क्षमता है वो ख़त्म हो जाती है, मतलब बीज जो है मृत हो जाता है, क्योंकि उसके अंदर का जो एम्ब्रियो है वो ख़त्म हो जाता है। एम्ब्रियो ख़त्म मतलब बीज ख़त्म, क्योंकि नया पौधा उससे बन ही नहीं सकता। इसलिए ये एक सिंपल सी क्वालिटी है कि बीज जो है, अच्छे बीज जो है वो जीवित होने चाहिए। जीवित होंगे तभी तो किसी बीज को हम दूसरी फसल उगाने के लिए उपयोग में लेंगे, वरना मर ही गया है तो वो काहे का बीज है, फिर उसे उपयोग में ही नहीं ले सकते दूसरी फसल लगाने के लिए।
तो अगली क्वालिटी देखते हैं बीजों के बारे में कि जो बीज हैं वो रोग से और इंसेक्ट पेस्ट से जो है रहित होना चाहिए। मतलब कोई भी बीज है वो रोग रहित होना चाहिए। रोग रहित का मतलब बहुत सारी बीमारियां ऐसी होती हैं जो बीजों के द्वारा फैलती हैं। मतलब कोई भी फंगस का स्पोर है वो बीज के ऊपर है या फिर बीज के अंदर है। जब फसल नहीं लगाएंगे हम तो वो क्या करेगा, फंगस ग्रो करेगा और बहुत जल्दी पूरे फील्ड में फैल जाएगा। जो बीमारियां जो होती हैं, जो फंगस के स्पोर होते हैं या फिर जो भी रोग होते हैं जो बीज के द्वारा फैलते हैं, उन्हें सीड बोर्न डिजीज़ कहते हैं अपन। तो सीड बोर्न डिजीज़ में क्या होता है, जो फंगस का स्पोर होता है वो बीज के अंदर होता है या फिर बीज के ऊपर चिपका होता है। जैसे ही अपन उसको फील्ड में लेके जाते हैं, फसल बड़ी होती है तो धीरे धीरे करके सब जगह पे फैल जाता है वो और पूरी उस वैरायटी में इन्फेक्शन कर देता है। क्योंकि बाहर से आने वाली बीमारी को तो हम रोक लेंगे, लेकिन जो बीमारी हमारे बीज के ही अंदर है, सीड के अंदर है, जो फंगस का स्पोर, वो बहुत जल्दी फैल जाएगा, स्प्रेड उसका बहुत जल्दी हो जाएगा क्योंकि वो तो बीज के अंदर ही है। तो आपको विशेष ध्यान रखना चाहिए कि जो बीज है वो एकदम डिजीज़ फ्री है। गेहूं और जौ के जो लूज स्मट होते हैं वो सीड बोर्न डिजीज़ होते हैं, मतलब फंगल के, फंगस के जो स्पोर होते हैं वो बीज के अंदर ही रहते हैं और वो क्या होते हैं, बहुत जल्दी फैल जाते हैं नई फसल पे। तो ये क्या है, इस टाइप के बहुत अत्यधिक हानि पहुंचाते हैं। उसी प्रकार से हम बात कर लें पेस्ट की या इंसेक्ट की, तो मान लीजिए कोई अपने फसल स्टोर करके रखी है, किसी भी सीड को स्टोर करके रखा है, मान लीजिए चना हो गया और अरहर हो गया, किसी भी चीज़ को आपने स्टोर करके रखा है, उसके अंदर बोर करके कोई भी इंसेक्ट घुस गया और वो क्या है, उसमें सुसुप्त अवस्था में चला गया है और आपने उसी मटेरियल का उपयोग कर लिया, तो वो है तो जिंदा ही, तो बाद में क्या होगा, वो पूरी फसल में फैल जाएगा और अंदर ही अंदर पूरी फसल को काट के हानि पहुंचाएगा। तो इन सब चीज़ों का भी बहुत ध्यान रखना चाहिए, क्योंकि ये डिजीज़ जो है रोग और ये जो इंसेक्ट पेस्ट, ये भी बहुत ज़्यादा हानि पहुंचाते हैं। तो जिस भी बीज का उपयोग करेंगे हम उगाने के लिए, मतलब जो quality seed है उसकी विशेषता या उसका गुण होना चाहिए कि वो रोग से और पेस्ट से रहित हो। अगला जो गुण है नौवें नंबर का, उसे देख लेते हैं कि सीड को dormant नहीं होना चाहिए। डॉर्मेंसी एक अवस्था होती है जिसमें क्या होता है, सब चीज़ मिलने के बाद भी, मान लीजिए आपको प्रॉपर मॉइस्चर मिल रही है, प्रॉपर मात्रा में वाटर मिल रहा है, कंडीशन भी आपकी पूरी फेवरेबल है, उसके बाद भी कोई बीज है वो उग नहीं पाता है, उसे हिंदी में सुसुप्तावस्था कहते हैं। मतलब जो बीज है उसे सब कुछ मिल रहा है पर्याप्त मात्रा में, उसके बाद भी कुछ ऐसे कारण हैं, या तो आंतरिक कारण होंगे या बाहरी कारण होंगे, जिनकी वजह से जो बीज है वो उग नहीं पा रहा है, मतलब अपने आप को ग्रो नहीं कर पा रहा है। तो एक अच्छे बीज में ये क्वालिटी होनी चाहिए कि वो सुसुप्त नहीं होना चाहिए, मतलब dormant नहीं होना चाहिए, उसे जब फेवरेबल कंडीशन मिले तो तुरंत वो ग्रो करे, ये क्वालिटी होनी चाहिए अच्छे बीज। अगला पॉइंट देखते हैं कि जो बीज है वो बहुत ज़्यादा पुराना नहीं होना चाहिए, क्योंकि बीज अगर बहुत ज़्यादा पुराना है, बहुत सालों से रखा हुआ है, तो उसकी जो germination की क्षमता है और उसकी जो viability है वो कम हो जाती है। तो उसमें क्या है, पौधा जो तैयार होगा वो अच्छा नहीं होगा, पूर्ण रूप से विकसित नहीं होगा, क्योंकि धीरे धीरे जो उसके अंदर स्टोर पदार्थ है, उसका जो एम्ब्रियो है, उसमें जो स्टोर फूड है वो भी धीरे धीरे कमज़ोर होने लगेगा और उसके पास इतना vigour नहीं हो जाएगा, इतना पावर नहीं बचेगा कि वो एक हेल्दी प्लांट बना ले। इसलिए जो बीज है जिसे अपन बोने के लिए उपयोग करते हैं, quality seed है, वो बहुत ज़्यादा पुराना नहीं होना चाहिए। अब दोस्तों आज के वीडियो में हमने देखा कि जो अच्छा बीज होता है उसमें क्या-क्या क्वालिटी होनी चाहिए, क्या-क्या गुण धर्म होने चाहिए। तो अच्छे गुण धर्म होंगे तभी अच्छा seed कहलाएगा। अगले वीडियो में हम देखेंगे seed की डोरमेंसी के बारे में देखेंगे और seed के जो germination से रिलेटेड मेथड है वो भी देखेंगे। आशा करता हूँ कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। मैंने ईजी वे में समझाने की कोशिश की। अगर वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। फिर मिलते हैं। जय हिंद दोस्तों।